हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को sunbikclasses में। आज के यह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। इसमें speedy मैगजीन के नवंबर मंथ के न्यू एडिशन में दिया गया onliner है। इस एक वीडियो को देखकर अक्टूबर महीने की पूरी currentaffairs को जान सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। फुमियो किशिदा किस देश के अगले प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए? फुमियो किशिदा किस देश के अगले प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए? इसका आंसर हो जाएगा जापान। 1 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो उस दिन मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस एवं अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस। तीन दिवस मनाया गया 1 अक्टूबर को। ट्यूनीशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? ट्यूनीशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? नजला बोडेन रोमधने ट्यूनीशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। 1 अक्टूबर 2021 को जारी हरून इंडिया रिच लिस्ट 2021 में सबसे ऊपर कौन है? तो सबसे ऊपर मुकेश अंबानी है और दूसरे स्थान पे गौतम अडानी है। नेक्स्ट है, आईपीएल के एक टीम के खिलाफ 1000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? तो इसका आंसर हो जाएगा Rohit Sharma. PTI press trust of India के अध्यक्ष कौन चुने गए? इसका आंसर हो जाएगा अबिक सरकार। नेक्स्ट है, digital equity for all ages theme के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो यह दिवस मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना के प्रमुख के रूप में किसने कार्यभार संभाला? और इसका सही आंसर है विवेक राम चौधरी भारतीय वायुसेना के प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला। अगला है, 2 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, गिन्नी के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ लिया? तो कर्नल ममाडी डोबोया ने गिन्नी के राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिया। अगला है, उत्तर प्रदेश के वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो बनाया गया कंगना रनावत को उत्तर प्रदेश की वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट है, 2 अक्टूबर 2021 को कहाँ दुनिया के सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन किया गया? तो यह लेह में किया गया, दुनिया का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज। नेक्स्ट है, सैन्य नर्सिंग सेवा का एडीजी किसे बनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा अस्मिता देवरानी को बनाया गया सैन्य नर्सिंग सेवा का एडीजी। नेक्स्ट है, किस राज्य के 3 जिलों को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य के 3 जिलों को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है। नेक्स्ट है, मित्र शक्ति संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ? तो यह श्रीलंका और भारत के बीच शुरू हुआ। नेक्स्ट है, किस राज्य के सफ़ेद प्याज को जीआई टैग मिला? तो महाराष्ट्र राज्य के सफ़ेद प्याज को जीआई टैग मिला।
अगला है, किस राज्य सरकार ने बोतल बंद पानी पर प्रतिबंध लगाया है? तो सिक्किम राज्य ने बोतल बंद पानी पर प्रतिबंध लगाया है। नेक्स्ट है, तीन अक्टूबर 2021 के घोषणा अनुसार 2022 में छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप की मेजबानी कौन करेगा? छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री का चैंपियनशिप का मेजबानी कौन करेगा जो 2022 में होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा नागालैंड। नेक्स्ट है, मेरिलबोन क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष कौन बने? मेरिलबोन क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष बने क्लेयर कॉर्नर। अगला है, लीवा मिस दीवा यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता? तो ये खिताब जीता हरनाज संधू ने। नेक्स्ट है, एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारत ने कौन सा पदक जीता? तो एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारत कांस्य पदक जीत लिया। नेक्स्ट है, चार अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो चार अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। किस देश ने पहली बार हाइपरसोनिक मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया? हाइपरसोनिक मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण कौन सा देश किया? तो रूस ने। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने प्रशासन गांव के संग और प्रशासन शहरों के संग अभियान की शुरुआत की? प्रशासन गांव के संग और प्रशासन शहरों के संग अभियान की शुरुआत राजस्थान राज्य ने किया। नेक्स्ट है, किस राज्य के इकतीसवें जिले विजयनगर का उद्घाटन किया गया? तो विजयनगर साम्राज्य कहाँ था? तो कर्नाटक में था। तो इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटक राज्य। नेक्स्ट है, चार अक्टूबर 2021 को रेटिंग एजेंसी क्रिसिल का एमडी एवं सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमीश मेहता को। नेक्स्ट है, क्रिप्टो एक्सचेंज कॉइन डीसीएक्स ने किसे अपना एम्बेसडर नियुक्त किया है? क्रिप्टो एक्सचेंज कॉइन डीसीएक्स ने अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। वर्ष 2021 का किसे चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा डेविड जूलियस एवं अर्देम पटापोटियन को। डेविड जूलियस एवं अर्देम पटापोटियन को चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया। अगला है, कौन सा दिवस मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को, जबकि राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है पाँच सितंबर को। नेक्स्ट है, किस राज्य के मिहिदाना मिठाई को जीआई टैग मिला है? तो यह पश्चिम बंगाल के मिहिदाना मिठाई को जीआई टैग मिला है। अगला है, भारतीय इस्पात संघ के महासचिव कौन नियुक्त किए गए? भारतीय इस्पात संघ के महासचिव कौन नियुक्त किए गए? तो इसका सही आंसर है आलोक सहाय। नेक्स्ट है, किस राज्य के बाडा कोलम चावल को जीआई टैग मिला है? बाडा कोलम चावल का जीआई टैग मिला है महाराष्ट्र राज्य को। नेक्स्ट है, आरबीआई ने किसे एनबीएफसी का प्रशासक नियुक्त किया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा रजनीश शर्मा को नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलियाई धरती पर टेस्ट शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो आंसर हो जाएगा स्मृति मंधाना। अगला है, केंद्र सरकार ने किस कॉमिक कैरेक्टर को नमामि गंगे मिशन का आधिकारिक शुभंकर घोषित किया है? तो चाचा चौधरी को नमामि गंगे मिशन का आधिकारिक शुभंकर घोषित किया है। नेक्स्ट है, दालचीनी के संगठित खेती शुरू करने वाला पहला राज्य कौन बना? तो दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला पहला राज्य बना हिमाचल प्रदेश। अगला है, गोपीनाथ बारदोलाई पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया विरोध कुमार बरुआ, कस्तूरबा गांधी राष्ट्रीय स्मारक ट्रस्ट की असम शाखा और शिलोंग चैम्बर कॉयर को। नेक्स्ट है, भारतीय भारोत्तोलन महासंघ का अध्यक्ष कौन चुने गए? इसका सही आंसर हो जाएगा सहदेव यादव को भारतीय भारोत्तोलन महासंघ का अध्यक्ष चुना गया। नेक्स्ट है, अमृतांजन हेल्थ केयर ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो इसका आंसर हो जाएगा बजरंग पुनिया को। अगला है, भारत का पहला e fish market app fish वाले कहाँ लॉन्च किया गया? तो e fish market app fish वाले लॉन्च किया गया असम राज्य में। नेक्स्ट है, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस एजेंसी के प्रमुख कौन बने? इसका सही आंसर हो जाएगा नदीम अंजुम बने। अगला है, दो देशों के बीच पांचवी द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिमेक्स शुरू हुआ भारत और जापान के बीच, जैसे जापान आई से इंडिया। नेक्स्ट है, किस देश को फिल्म चालक दल अंतरिक्ष में पहली फिल्म बनाने के लिए ऑर्बिट में पहुंचा? और इसका आंसर हो जाएगा रूस। फिल्म कौन होगा? चैलेंज। नेक्स्ट है, मेल्ट वाटर चैंपियनशिप शतरंज टूर खिताब किसने जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा मैग्नस कार्लसन ने। नेक्स्ट है, रसायन विज्ञान में वर्ष 2021 का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? रसायन विज्ञान में वर्ष 2021 का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? और इसका आंसर हो जाएगा बेंजामिन लिस्ट एवं डेविड मैकमिलन ने। किस बैंक ने भारतीय नौसेना के सहयोग से नभ ई कैश कार्ड लॉन्च किया? नभ ई कैश कार्ड लॉन्च किया और इसका आंसर हो जाएगा एसबीआई। सात अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? सात अक्टूबर 2021 को विश्व कपास दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, सात अक्टूबर 2021 को बथुकम्पा उत्सव मनाया गया तेलंगाना में।
नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तिमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य के संयुक्त क्षेत्र को टाइगर रिजर्व घोषित किया है? तो ये छत्तीसगढ़ राज्य में गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तिमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। नेक्स्ट है, भारत ने किस देश को कोसी कॉरिडोर विद्युत पारेषण लाइन सौंपी है? और इसका सही आंसर है नेपाल। अगला है, पारादीप पोर्ट ट्रस्ट का अध्यक्ष बने पीएल हरानाथ ने। पारादीप पोर्ट ट्रस्ट का अध्यक्ष बने पीएल हरानाथ। नेक्स्ट है, 7 अक्टूबर 2021 को जारी सूचना के अनुसार 2023 में पहली बार अफ्रीका पैरा ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? और इसका सही आंसर हो जाएगा घाना। नेक्स्ट है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा अब्दुल रज्जाक गुरनाह को साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया। नेक्स्ट है, चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड किसे सम्मानित किया गया? चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड किसे सम्मानित किया गया? और इसका सही आंसर हो जाएगा सुश्री सरिता सिंह को चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया। अगला है, किस राज्य सरकार ने मिशन कवच कुंडल लॉन्च किया है? मिशन कवच कुंडल लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? और इसका सही आंसर है जापान देश शीर्ष पर रहा। 8 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, फोर्ब्स इंडिया रिच लिस्ट 2021 में कौन सा शीर्ष पर रहा? कौन शीर्ष पर रहा? तो ये इसका आंसर हो जाएगा मुकेश अंबानी। विश्व बैंक ने वित्त वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये अनुमान लगाया है 8.3% का। अगला है, चर्चित पुस्तक अर्थशास्त्री गांधी को किसने लिखा है? चर्चित पुस्तक अर्थशास्त्री गांधी को किसने लिखा है? और इसका सही आंसर होगा जयतीर्थ राव ने। नेक्स्ट है, टाटा सन्स ने कितने करोड़ रुपए में एयर इंडिया की बोली जीती है? तो ये जीती है अट्ठारह हजार करोड़ रुपए की। नेक्स्ट है, नोबेल शांति पुरस्कार 2021 किसने जीता? नोबेल शांति पुरस्कार 2021 किसने जीता? और इसका आंसर हो जाएगा मारिया रेसा और दिमित्री मुरातोव ने नोबेल शांति पुरस्कार 2021 जीता। नेक्स्ट है, सेनको गोल्ड एंड डायमंड ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? सेनको गोल्ड एंड डायमंड ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? और इसका आंसर हो जाएगा क्यारा आडवाणी को। आयुध निदेशालय के पहले महानिदेशक कौन बने? आयुध निदेशालय के पहले महानिदेशक बने ई आर शेख।
नेक्स्ट है, भारत और किस देश के मध्य उत्तराखंड में अजय वॉरियर अभ्यास शुरू किया गया? अजय वॉरियर अभ्यास उत्तराखंड में शुरू किया गया यूनाइटेड किंगडम के साथ। नेक्स्ट है, कौन सा दिवस मनाया गया 9 अक्टूबर को? और इसका आंसर हो जाएगा विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया 9 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस राज्य में ड्रोन मेला शुरुआत की? नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस राज्य में ड्रोन मेला की शुरुआत की? और इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तराखंड राज्य में। नेक्स्ट है, दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति कौन बने? तो योगेश सिंह दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति बने। डब्ल्यू एच ओ ने किस देश द्वारा निर्मित प्रथम मलेरिया वैक्सीन की स्वीकृति दी है? तो यूनाइटेड किंगडम इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्यजीत रे पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? सत्यजीत रे पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? और इसका आंसर हो जाएगा बी गोपाल को। कौन सा दिवस मनाया गया 10 अक्टूबर को? और इसका आंसर हो जाएगा मृत्युदंड के खिलाफ विश्व दिवस मनाया गया 10 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, किस राज्य की एड्यूर मिर्च और कट्टी कटुक आम का जीआई टैग मिला? और इसका सही आंसर हो जाएगा केरल राज्य का। नेक्स्ट है, एएसआई द्वारा आर्यभट्ट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? और इसका सही आंसर है जी सतीश रेड्डी को आर्यभट्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किस आईआईटी को स्टार्टअप के लिए यूरेका पहल शुरू की गई? और इसका आंसर हो जाएगा आईआईटी बॉम्बे को। नेक्स्ट है, पैंतालीसवें वायलर राम वर्मा स्मृति साहित्यिक पुरस्कार के लिए चुना गया किसे? पैंतालीसवें वायलर राम वर्मा स्मृति साहित्यिक पुरस्कार के लिए चुना गया बेन्यामीन को। नेक्स्ट है, जारी ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स में कौन शीर्ष पे रहा? जारी ब्लूमबर्ग बिलेनियम इंडेक्स में शीर्ष पे रहा एलन मस्क। अगला है, किस बाल रोग विशेषज्ञ को वयोश्रेष्ठ सम्मान मिला? तो इसका आंसर हो जाएगा बी एस नटराजन को। नेक्स्ट है, किस देश के परमाणु कार्यक्रम के जनक डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का निधन हुआ? किस देश के परमाणु कार्यक्रम के जनक डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का निधन हुआ? और इसका आंसर हो जाएगा पाकिस्तान के। जारी सूचना के अनुसार बीस सौ छत्तीस ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट है, कौन सा दिवस मनाया गया 11 अक्टूबर को? तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया 11 अक्टूबर को। किसे एक दिन के लिए भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाया गया? तो अदिति महेश्वरी को एक दिन के लिए भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाया गया है। नेक्स्ट है, लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार किसने जीता? लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने जीता। नेक्स्ट है, मॉर्गन स्टैनली ने किसे इंडिया ग्लोबल सेंटर का प्रमुख बनाया गया? मॉर्गन स्टैनली ने किसे इंडिया ग्लोबल सेंटर का प्रमुख बनाया? और इसका आंसर हो जाएगा अनाहिता तिवारी को। नेक्स्ट है, तुर्की ग्रांड प्रिक्स 2021 किसने जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा वाल्टेरी बोटास ने तुर्की ग्रांड प्रिक्स 2021 जीत लिया। किस बैंक ने सिक्स एस अभियान शुरू किया? और इसका आंसर हो जाएगा पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी। किसने भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ किया? और इसका आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी ने भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ किया। अगला है, 12 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व गठिया दिवस 12 अक्टूबर 2021 को मनाया गया। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सीएम द हैसी पहल की शुरुआत की? सीएम द हैसी पहल की शुरुआत की और इसका आंसर हो जाएगा मणिपुर। नेक्स्ट है, किस देश की एमी हंटर एक दिवसीय क्रिकेट में शतक लगाने वाली सबसे कम उम्र की महिला बनी? किस देश की एमी हंटर एक दिवसीय क्रिकेट में शतक लगाने वाली सबसे कम उम्र की महिला बनी? और इसका आंसर हो जाएगा आयरलैंड। नेक्स्ट है, किस देश ने दुनिया की पहली स्वचालित चालक रहित ट्रेन का अनावरण किया? दुनिया की पहली स्वचालित चालक रहित ट्रेन का अनावरण किया और इसका आंसर हो जाएगा जर्मनी। नेक्स्ट है, किस राज्य की करुप्पूर कलमकारी पेंटिंग और कलाकुरिची वुड नक्काशी को जीआई टैग मिला? और इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु राज्य की। नेक्स्ट है, भारत पे के बोर्ड चेयरमैन के रूप में कौन शामिल हुए? भारत पे के बोर्ड चेयरमैन के रूप में कौन शामिल हुए? और इसका आंसर हो जाएगा रजनीश कुमार। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा भारत के ग्यारहवें महारत्न कंपनी का दर्जा किसे दिया गया? भारत सरकार द्वारा ग्यारहवें महारत्न कंपनी का दर्जा किसे दिया गया? और इसका आंसर हो जाएगा पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड को। नेक्स्ट है, कौन सा दिवस मनाया गया तेरह अक्टूबर 2021 को? और इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया गया तेरह अक्टूबर 2021 को। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी खतरों के लिए सबसे संवेदनशील देशों में कौन शामिल है? और इसका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश पारिस्थितिक खतरों के लिए सबसे संवेदनशील देशों में शामिल है। नेक्स्ट है, अलेक्जेंडर सालेनबर्ग किस देश के नए चांसलर नियुक्त हुए? तो ये आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रिया का।
नेक्स्ट है, जारी अक्षय ऊर्जा देश आकर्षण सूचकांक में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका। भारत का स्थान कैसा रहा? तो ये तीसरा रहा। नेक्स्ट है, घोषणा अनुसार किसे वेगन लेदर पहल के लिए पेट्टा इंडिया पुरस्कार मिला? वेगन लेदर पहल के लिए पेट्टा इंडिया पुरस्कार मिला और इसका आंसर हो जाएगा पी के संगमा को। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? प्रधानमंत्री मोदी के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा अमित खरे को। अगला है, विश्व के सबसे बड़े विश्व का सबसे बड़ा बिटकॉइन खनन केंद्र कौन बन गया? और इसका आंसर है अमेरिका। नेक्स्ट है, कौन सा दिवस मनाया गया 14 अक्टूबर 2021 को? तो विश्व मानक दिवस मनाया गया 14 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, किस देश ने लॉन्ग मार्च 2D rocket में अपना पहला सौर अन्वेषण उपग्रह झीहे लॉन्च किया? और इसका सही आंसर है चीन। नेक्स्ट है, मिस अर्थ इंडिया 2021 का ताज किसने जीता है? तो आंसर है रश्मि माधुरी, जो बेंगलुरु के निवासी हैं। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ऑक्सीजन पार्क का उद्घाटन किया? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ऑक्सीजन पार्क का उद्घाटन किया? और इसका आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। भारत का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र कहाँ शुरू किया गया? भारत का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र कहाँ शुरू किया गया? तो आंसर है जयपुर में शुरू किया गया। नेक्स्ट है, किस बैंक ने पूरे भारत में माइक्रो एटीएम लॉन्च किया? तो ये कोटक महिंद्रा बैंक ने माइक्रो एटीएम लॉन्च किया। नेक्स्ट है, इसे CKP award for global business sustainability leadership मिला और इसका आंसर हो जाएगा सत्या नडेला। नेक्स्ट है, कौन सा दिवस मनाया गया 15 अक्टूबर 2021 को? तो विश्व छात्र दिवस मनाया गया 15 अक्टूबर 2021 को। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सभी के लिए मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना शुरू की? सभी के लिए मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना मणिपुर राज्य ने की। नेक्स्ट है, भारतीय बैंक संघ का नया अध्यक्ष किसे चुना गया? भारतीय बैंक संघ का नया अध्यक्ष किसे चुना गया? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए के गोयल को। अगला है, किसने स्वचालित ईंधन भरने की तकनीक यूफिल लॉन्च की? किसने स्वचालित ईंधन भरने की तकनीक यूफिल लॉन्च की? और इसका आंसर हो जाएगा बीपीसीएल ने। जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो भारत का रहा 101वें। प्रथम स्थान पे कौन रहा? तो बेलारूस।
अगला है, जारी सूचना के अनुसार बच्चों को कोविड का टीका देने वाला पहला राज्य कौन बनेगा? तो इसका आंसर है तमिलनाडु पहला राज्य बनेगा बच्चों को कोविड का टीका देने वाला। फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा? और इसका सही आंसर हो जाएगा सैमसंग। अगला है, किस मंत्रालय द्वारा माई पार्किंग ऐप का शुभारंभ किया गया? माई पार्किंग ऐप का शुभारंभ किया गया और इसका आंसर हो जाएगा सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। इंडियन प्रीमियर लीग 2021 किसने जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा चेन्नई सुपर किंग और उप विजेता था कोलकाता नाइट राइडर्स। कौन सा दिवस मनाया गया 16 अक्टूबर 2021 को? तो विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है 16 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, 16 से 25 अक्टूबर 2021 तक उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुनर हाट का आयोजन किया जाएगा? तो ये रामपुर में किया गया हुनर हाट का। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता शिखर सम्मेलन किस देश में शुरू हुआ? संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता शिखर सम्मेलन किस देश में शुरू हुआ? और इसका आंसर हो जाएगा चीन देश में। नेक्स्ट है, भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास का सत्रहवां संस्करण युद्ध अभ्यास 2021 कहाँ आयोजित हुआ? तो यह आयोजित हुआ अलास्का में। नेक्स्ट है, पीएम फसल बीमा योजना का सीईओ किसे नियुक्त किया गया? पीएम फसल बीमा योजना का सीईओ रितेश चौहान को नियुक्त किया गया। अगला है, कैम्ब्रियन पेट्रोल अभ्यास में भारतीय सेना की टीम में कौन सा पदक जीता? तो भारतीय सेना की टीम ने स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड ने अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया। नेक्स्ट है, 17 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस 17 अक्टूबर 2021 को मनाया गया। अगला है, किस देश की फुटबॉल टीम ने दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ चैंपियनशिप 2021 जीती है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट है, किस शहर की सात साल की बच्ची आध्या अरविंद ने ग्लोबल पीस फोटो अवार्ड जीता है? किस शहर की सात साल की बच्ची आध्या अरविंद ने ग्लोबल पीस फोटो अवार्ड जीता है? और इसका आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। नेक्स्ट है, हारमोनी इंडिया अवार्ड्स 2021 में किसे सम्मानित किया गया? हारमोनी इंडिया अवार्ड्स 2021 से किसे सम्मानित किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा वीर मुंशी को। नेक्स्ट है, भारत में रूसी फिल्म महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? तो भारत में रूसी फिल्म महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर इम्तियाज अली का नियुक्त किया गया। अगला है, थॉमस कप किस देश ने जीता? थॉमस कप किसने जीता? तो इंडोनेशिया देश ने जीता। वहीं उबेर कप चीन ने जीता। वहीं उबेर कप चीन ने जीता। अगला है, किस राज्य सरकार ने मेरा घर मेरे नाम योजना शुरू की है? मेरा घर मेरे नाम योजना शुरू की है तो पंजाब राज्य सरकार ने ये योजना शुरू किया है। किसे पीएमओ में नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया? किसे पीएमओ में नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया? तो मीरा मोहंती को पीएमओ में नया सचिव नियुक्त किया गया। अगला है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो नारायण दत्त तिवारी के नाम पर रखने की घोषणा की। फोर्ब्स इंडिया द्वारा जारी सबसे प्रभावशाली एक्टर्स की सूची में कौन शीर्ष पर है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रश्मिका मंदाना। अगला है, एल एंड टी एजुटेक ने किसे अपना सीईओ नियुक्त किया है? तो सब्यसाची दास को अपना सीईओ नियुक्त किया है। कर्नाटक बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रदीप कुमार पांजा को कर्नाटक बैंक के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला है, रूस और किस देश ने नौसैनिक अभ्यास संयुक्त सागर 2021 आयोजित किया? नौसैनिक अभ्यास संयुक्त सागर 2021 आयोजित किया गया रूस और चीन के बीच। नेक्स्ट है, भारत की इक्कीसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी? और इसका आंसर हो जाएगा दिव्या देशमुख भारत की इक्कीसवीं महिला ग्रैंड मास्टर बनी। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा चीन में किया गया। नेक्स्ट है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने? तो टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने शाकिब अल हसन। नेक्स्ट है, किसे सुपर कोरोना वॉरियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया बी एस येदियुरप्पा जी को। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम के नए सीएमडी कौन नामित हुए? तो अमित रस्तोगी राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम के नए सीएमडी नामित हुए। नेक्स्ट है, जारी 2021 के ग्लोबल टीबी रिपोर्ट के अनुसार टीबी उन्मूलन में सबसे ज़्यादा प्रभावित देश कौन सा है? और इसका आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट है, किसने 2021 प्रेमियो प्लानेटा साहित्यिक पुरस्कार जीता? तो कैमरून मोला को मिला 2021 का प्रेमियो प्लानेटा साहित्यिक पुरस्कार। नेक्स्ट है, किस भारतीय ने अर्थ शॉट पुरस्कार इको ऑस्कर जीता? तो विद्युत मोहन ने अर्थ शॉट पुरस्कार जीत लिया। नेक्स्ट है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने लूसी मिशन लॉन्च किया? लूसी मिशन लॉन्च किसने किया? तो नासा ने।
नेक्स्ट है, 20 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, 20 अक्टूबर 2021 की कौन फ्यूचर यही है अभियान के लिए कॉइन डीसीएक्स में शामिल हुआ? तो आयुष्मान खुराना शामिल हुआ, फ्यूचर यही है कॉइन डीसीएक्स में। नेक्स्ट है, जारी सूचना अनुसार भारत का बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया गोवा में। किस राज्य में मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना की शुरुआत हुई? किस राज्य में मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना की शुरुआत हुई? इसका आंसर है मध्य प्रदेश राज्य में। किस देश में Covid nineteen delta variant A by four point two का मामला मिला? तो इसका आंसर हो जाएगा इजराइल। नेक्स्ट है, किस देश के क्रिकेटर जेम्स पैटिंसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। कौन सा दिवस मनाया गया 21 अक्टूबर 2021 को? तो राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया 21 अक्टूबर 2021 को। नेक्स्ट है, किस कंपनी ने इंडिया ग्रीन एनर्जी अवार्ड जीत लिया है? तो India green energy award TVS motor ने जीत लिया है। अगला है, किस देश ने अपराध की लहर पर आपातकाल की घोषणा की है? अपराध की लहर पर आपातकाल की घोषणा इक्वाडोर ने किया है। नेक्स्ट है, 21 अक्टूबर 2021 को जारी 2021 वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत कौन सा स्थान पर रहा? तो वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत इकहत्तरवें स्थान पर रहा। नेक्स्ट है, 2021 के किस देश के पूर्व राष्ट्रपति ने अपना खुद का social media app Truth Social launch किया? अपना खुद का social media app Truth Social launch किया और इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका। नेक्स्ट, कौन सा दिवस मनाया गया 22 अक्टूबर 2021 को? तो ये अंतर्राष्ट्रीय हकलाना जागरूकता दिवस मनाया गया 22 अक्टूबर 2021 को। किस देश ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी लॉन्च किया? तो दक्षिण कोरिया ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी लॉन्च किया। अगला है, जारी वैश्विक पेंशन सूचकांक 2021 में भारत का स्थान कितना रहा? तो चालीसवां स्थान रहा वैश्विक पेंशन सूचकांक में। नेक्स्ट है, मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता? तो डॉक्टर अक्षता प्रभु ने इंटरनेशनल वर्ल्ड 2021 का खिताब जीत लिया है। वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2021 में भारत कौन सा स्थान पर रहा? तो भारत उनहत्तरवें स्थान पर रहा। नेक्स्ट है, जारी फीफा रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो बेल्जियम देश शीर्ष पे है और भारत का स्थान एक सौ छवां है। नेक्स्ट है, सूचना अनुसार किस देश के माउंट एसो ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ? और इसका सही आंसर हो जाएगा ये जापान में है माउंट एसो ज्वालामुखी।
नेक्स्ट है, कौन सा दिवस मनाया गया 23 अक्टूबर 2021 को? तो अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस मनाया गया 23 अक्टूबर 2021 को। अगला है, किसने सखारोव पुरस्कार जीता? किसने सखारोव पुरस्कार जीता? इसका आंसर हो जाएगा एलेक्सी नवलनी ने सखारोव पुरस्कार जीता। नेक्स्ट है, किस देश ने गणतंत्र बनाने से पहले डैम सेंड्रा मेसन को अपना पहला राष्ट्रपति चुना है? किस देश ने गणतंत्र बनाने से पहले डैम सेंड्रा मेसन को अपना पहला राष्ट्रपति चुना? और इसका सही आंसर हो जाएगा बारबाडोस ने। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने Shri Dhanvantari generic medical store योजना शुरू की? तो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने Shri Dhanvantari generic medical store योजना की शुरू की। अगला है, भारत के किस देश को Jaynagar Kurtha cross border rail link सौंपा है? भारत ने किस देश को Jaynagar Kurtha cross border rail link सौंपा है? तो इसका आंसर हो जाएगा नेपाल को। नेक्स्ट है, किस राज्य में निर्वाचन आयोग ने सभी मतदान केंद्रों की मैपिंग सुनिश्चित करने के लिए गरुड़ ऐप लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है पंजाब राज्य ने। नेक्स्ट है, 24 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, व्हाइट हाउस की स्टाफ सेक्रेटरी के रूप में किसे नामित किया गया? तो नीरा टंडन को व्हाइट हाउस की स्टाफ सेक्रेटरी के रूप में नामित किया गया है। अगला है, किस राज्य में प्याज की नई प्रजाति एलियन नेगियनम की खोज की गई? और ये प्याज की नई प्रजाति उत्तराखंड राज्य में खोज की गई। नेक्स्ट है, 100% टीकाकरण वाला राजस्थान का पहला जिला कौन बना? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतापगढ़। नेक्स्ट है, किसने सिजियान 21 नामक एक नए उपग्रह का सफलतापूर्वक प्रेक्षण किया? तो नाम से ही पता चल जा रहा है, ये चीन ने किया। अगला है, किसने अपना नया संकलन राइटिंग फॉर my life जारी किया? राइटिंग फॉर my life जारी किया और इसका आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। नेक्स्ट है, किस देश ने जलवायु परिवर्तन को राष्ट्रीय सुरक्षा मुद्दा घोषित किया? जलवायु परिवर्तन को राष्ट्रीय सुरक्षा मुद्दा घोषित किया और इसका आंसर हो जाएगा इजराइल। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्रालय ने एम के फिफ्टी फोर टारपीडो खरीदने के लिए किस देश के साथ समझौता किया? और इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका के साथ। नेक्स्ट है, किस देश की सेना ने प्रधानमंत्री को गिरफ्तार करके सत्ता पर कब्जा कर लिया है? तो सूडान देश की सेना ने अपने प्रधानमंत्री को गिरफ्तार कर सत्ता पर कब्जा कर लिया है।
नेक्स्ट है, किसे दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? किसे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा रजनीकांत को। अगला है, भारत और किस देश ने संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास कोंकण शक्ति 2021 आयोजित किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा यूके। नेक्स्ट है, किस देश ने घोषणा की है कि वह बीस सौ साठ तक शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त कर लेगा? और इसका आंसर हो जाएगा सऊदी अरब। नेक्स्ट है, किसे जोसेफ ए कुशमैन पुरस्कार 2022 के लिए चयनित किया गया? तो आंसर है डॉक्टर राजीव निगम को जोसेफ ए कुशमैन पुरस्कार 2022 के लिए चयनित किया गया है। 26 अक्टूबर 2021 को कहाँ में भारत की पहली राज्य वन्यजीव डीएनए परीक्षण प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया? और इसका सही आंसर हो जाएगा नागपुर। भारत की पहली राज्य वन्यजीव डीएनए परीक्षण प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया। अगला है, किस राज्य ने शिक्षा के स्तर को बढ़ावा देने के लिए मुफ्त शिक्षा योजना की घोषणा की है? और इसका सही आंसर हो जाएगा हरियाणा राज्य ने। नेक्स्ट है, भारत का पहला टेस्ट ट्यूब बन्नी भैंस का बछड़ा पैदा हुआ किस राज्य में? भारत का पहला टेस्ट ट्यूब बन्नी भैंस का बछड़ा पैदा हुआ गुजरात राज्य में। नेक्स्ट है, किसने भारत का पहला voice based social media app Hutte launch किया? भारत का पहला voice based social media app Hutte launch किया, तो ये लॉन्च किया रजनीकांत ने। नेक्स्ट है, किसने डेनमार्क ओपन 2021 जीता है? तो किसने जीता है? तो विक्टर एक्सेल्सन एवं अकाने यामागुची ने। नेक्स्ट है, सूचना अनुसार कौन सी दो टीमें 2022 में इंडियन प्रीमियर लीग का हिस्सा होगी? तो अहमदाबाद और लखनऊ दो टीमें 2022 में आईपीएल की हिस्सा होगी। 27 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया था? विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस मनाया गया 27 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, भारतीय मूल की अनीता आनंद किस देश की नई रक्षा मंत्री नियुक्त हुई? तो भारतीय मूल की अनीता आनंद कनाडा देश की रक्षा मंत्री नियुक्त हुई। नेक्स्ट है, भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कोलकाता में हुआ। नेक्स्ट है, प्रत्येक घर के लिए ओडीएफ और बिजली हासिल करने वाला पहला राज्य कौन बन गया? तो प्रत्येक घर के लिए ओडीएफ और बिजली हासिल करने वाला गोवा पहला राज्य बन गया। नेक्स्ट है, मोटो जीपी वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 किसने जीत लिया है? मोटो जीपी वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 किसने जीत लिया है? और इसका आंसर हो जाएगा फैबियो क्वार्टारो ने। नेक्स्ट है, 28 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस 28 अक्टूबर को मनाया गया।
नेक्स्ट है, आईसीसी ने किसके साथ बच्चों और किशोरों के मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता के लिए साझेदारी की है? और इसका आंसर हो जाएगा यूनिसेफ के साथ। नेक्स्ट है, किस देश ने अपना पहला जेंडर एक्स पासपोर्ट जारी किया है? और इसका आंसर हो जाएगा यूएसए ने अपना पहला जेंडर एक्स पासपोर्ट जारी किया है। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने education at your door step योजना शुरू की है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने education at your door step योजना शुरू की है? और इसका सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु राज्य ने। अगला है, जल गुणवत्ता मूल्यांकन प्रणाली का उद्घाटन कहाँ किया गया? जल गुणवत्ता मूल्यांकन प्रणाली का उद्घाटन उत्तराखंड में किया गया। नेक्स्ट है, भारत ने किस देश के लिए 200 million dollar line of credit की घोषणा की है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा किर्गिस्तान ने। नेक्स्ट है, कौन सा दिवस मनाया गया 29 अक्टूबर 2021 को? तब वर्ल्ड सोराइसिस डे एवं अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस मनाया गया 29 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, भारत ने कहाँ अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो यह सफल परीक्षण उड़ीसा राज्य में किया। नेक्स्ट है, किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय स्तर पर जागरूकता कार्यक्रम संभव शुरू किया? और इसका आंसर है एमएसएमई मंत्रालय ने। नेक्स्ट है, किस देश ने सैन्य उपचार उपग्रह सिराजक्यू फोर ए लॉन्च किया? और इसका आंसर हो जाएगा फ्रांस। नेक्स्ट है, किस राज्य ने चौंतीस चिल्ड्रन पुलिस स्टेशन के स्थापना की घोषणा की है? तो उड़ीसा राज्य ने चौंतीस चिल्ड्रन पुलिस स्टेशन की स्थापना की घोषणा की है। नेक्स्ट है, गोवा सरकार ने महिलाओं के स्तन कैंसर के लिए कौन सी पहल शुरू की? और इसका सही आंसर हो जाएगा स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा। नेक्स्ट है, फ्लोबिज नियो बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? फ्लोबिज नियो बैंक के ब्रांड एम्बेसडर मनोज बाजपेयी को बनाया गया। किस देश ने पहली बार देश के सीमावर्ती क्षेत्रों के संरक्षण और शोषण पर एक राष्ट्रीय कानून बनाया? और इसका आंसर हो जाएगा चीन। नेक्स्ट है, National Bank for Financing Infrastructure and Development का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? और ये नियुक्त किया गया के वी कामत को। अगला है, किस देश के खिलाड़ी फ्रैन विल्सन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? और इसका आंसर हो जाएगा इंग्लैंड के खिलाड़ी फ्रैन विल्सन ने। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गो ग्रीन योजना शुरू की है? तो गो ग्रीन योजना शुरू की है गुजरात राज्य ने। किस देश की लेखिका तसित्सी डारामगा ने प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीता है? और इसका आंसर हो जाएगा जिम्बाब्वे की लेखिका है। नेक्स्ट है, किस देश ने सॉलिड फ्यूल कैरियर रॉकेट में एक ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग उपग्रह लॉन्च किया है? और इसका आंसर हो जाएगा चीन देश ने। नेक्स्ट है, फेसबुक ने अपनी कंपनी का नाम बदलकर क्या कर लिया है? तो फेसबुक ने अपने कंपनी का नाम बदलकर मेटा कर लिया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव कहाँ संपन्न हुआ? तो यह छत्तीसगढ़ के रायपुर में संपन्न हुआ राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव। अगला है, 31 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया गया 31 अक्टूबर 2021 को। नेक्स्ट है, किस भारतीय तटरक्षक जहाज को गोवा में कमीशन कर राष्ट्र को समर्पित किया गया? तो आईसीजीएस सार्थक को समर्पित किया गया है कमीशन करके। नेक्स्ट है, शवकत मिर्जियोयेव ने किस देश के दोबारा राष्ट्रपति बन गए हैं? तो ये उज्बेकिस्तान के दोबारा राष्ट्रपति बन गए हैं। नेक्स्ट है, किस शहर ने sustainable transport system city award जीता है? तो कोच्चि शहर ने sustainable transport system city award जीता है। नेक्स्ट है, जारी रिपोर्ट के अनुसार क्लाइमेट टेक इन्वेस्टमेंट 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? तो भारत नौवें स्थान पर रहा और प्रथम स्थान पे अमेरिका रहा। अगला है, किस बैंक ने काचिंग क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए इंडिगो के साथ समझौता किया है? किस बैंक ने काचिंग क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए इंडिगो के साथ समझौता किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा कोटक महिंद्रा ने। नेक्स्ट है, 31 अक्टूबर 2021 को भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कहाँ किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट में। ये, ये थे स्पीडी के नवंबर महीने के न्यू एडिशन का onliner. धन्यवाद।